नमस्ते, वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आपने अक्सर ऐसे लोगों को अपने आसपास देखा होगा जिनके पास पूर्ण मात्रा में संसाधन होने के बावजूद वो अपने पास मौजूद संसाधनों से कभी संतुष्ट नहीं रह पाते। और ऐसे लोग भी अवश्य ही देखे होंगे जिनमें संसाधनों के प्रति इतनी मोह की भावना होती है कि वो कभी उनसे निर्लिप्त हो ही नहीं पाते। अक्सर अगर छोटी सी स्थिति भी आ जाए जब उनसे उन संसाधनों से दूर होना पड़े छोटी छोटी चीज़ों से, तो उनको बड़ा असहज महसूस होता है। अनेक लोग ऐसे होते हैं। अक्सर हम में से सभी लोगों के अंदर आज कुछ ना कुछ चीज़ों के प्रति इतना लगाव रहा है, लेकिन क्या कुछ लोग ऐसे हुए हैं जिनका संपूर्ण मात्रा में संसाधन उपलब्ध होते हुए भी उनके प्रति बिल्कुल लगाव ना रहा हो? जी हाँ, भारतवर्ष में अनेक लोग ऐसे हुए हैं। उन्हीं में से एक महापुरुष के जीवन का छोटा सा प्रेरक प्रसंग आज हम आपको सुनाएंगे। वेद वेद विषयक जानकारियों के लिए, रोचक प्रेरक प्रसंगों के लिए लगातार हमारे साथ बने रहिए। वैदिक राष्ट्र को सब्सक्राइब कीजिए। आइए चलते हैं प्रेरक प्रसंग की ओर। चाणक्य के बारे में कहा जाता था कि वे एक चतुर राजनीतिज्ञ होने के साथ साथ विरक्त प्रकृति के व्यक्ति थे। वह मगध देश के सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य के महामंत्री थे और उनके गुरु भी। लेकिन मंत्री होने के बावजूद शहर से बाहर झोपड़ी में निवास किया करते थे। वैराग्य की इतनी प्रबल भावना थी उनमें कि संपूर्ण राष्ट्र उनकी इस भावना का दिल से सम्मान किया करता था। एक बार सम्राट चंद्रगुप्त ने आचार्य चाणक्य को कुछ कंबल गरीबों में बांटने के लिए दिए। अब आचार्य उन्हें लेकर अपनी झोपड़ी में आ गए। कुछ चोरों के कानों तक ये खबर पहुंची। उन्होंने धन अर्जित करने का एक अच्छा अवसर इसे समझा और जाकर चाणक्य की झोपड़ी से उन कंबलों को चुराने का प्लान सोच लिया। इस परिस्थिति में रात्रि के समय वो लोग पहुंचे और झोपड़ी के पास जाकर कंबलों को चुराने के लिए जैसे ही उन्होंने अंदर प्रवेश किया तो वहाँ का नज़ारा देखकर उनके होश उड़ गए। उन्होंने देखा कि एक चटाई पड़ी हुई है और उस पर चाणक्य सो रहे हैं। पास में कंबलों का ढेर लगा हुआ है, लेकिन चाणक्य ने उनमें से एक भी कंबल अपने लिए नहीं लिया। उनके मन में अनेक सारे प्रश्न उठे।
और वो आश्चर्यचकित होकर उन्होंने आचार्य को उठाया, कहा कि हम जानना चाहते हैं कि आपके पास इतने सारे कंबल रखे हुए हैं, आपने इनमें से एक भी नहीं लिया, क्यों? आचार्य का उत्तर उनके लिए और हमारे लिए भी प्रेरणा का स्रोत है। उन्होंने कहा कि ये कंबल राजा ने गरीबों के लिए दिए हैं, इन पर मेरा अधिकार नहीं है, सो मैं इनका उपयोग नहीं कर सकता। उनकी ये बात सुनकर जो चोर थे वो अत्यंत लज्जित हुए। उन्होंने सोचा कि एक चाणक्य है जो दूसरों के धन के उपयोग के बारे में सोचता भी नहीं, और एक हम हैं जो सतत दूसरों का धन चुराते रहते हैं नियमित रूप से। उन्होंने आचार्य चाणक्य के चरणों में गिरकर उनसे क्षमा मांगी और आचार्य को वचन दिया कि उस दिन के पश्चात वो कभी चोरी नहीं करेंगे। उन्होंने उसी क्षण से चोरी का त्याग कर दिया। आचार्य बहुत प्रसन्न हुए। आपने अपने आसपास भी देखा होगा कि लोग अक्सर दूसरों का हक छीनने में भरोसा रखते हैं, अपने पास मौजूद संसाधनों के होते हुए उनमें निर्लिप्त नहीं रह पाते, संसाधनों से संतुष्ट नहीं रह पाते। लेकिन ये कहानी हमको प्रेरणा देती है, हमें सीख देती है आचार्य चाणक्य की ज़िंदगी के मौजूदा संसाधनों से हमेशा संतुष्ट रहें, साथ ही साथ कभी भी संसाधनों के प्रति आसक्त ना हो, और अगर किसी चीज़ पर गरीबों का हक है, आपका अधिकार नहीं है, तो कभी भी उसके प्रति मोह की भावना या उस चीज़ के दुरुपयोग की भावना ना लाएं। विचार कीजिएगा, आपकी ज़िंदगी पहले से और बेहतर होगी। और अगर इन मूल्यों को सभी अपने जीवन में धारण करें तो हमारा राष्ट्र और अग्रसर होगा उन्नति की ओर। वेद वेद विषयक जानकारियों के लिए, रोचक प्रेरक प्रसंगों के लिए वैदिक राष्ट्र को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपने कीमती सुझाव, सलाह, प्रश्न और साथ ही साथ अपने कीमती वीडियो के आगे के लिए सुझाव हमें प्रदान करें। धन्यवाद।